हेलो, नमस्कार, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राज कचोड़ी, राज कचोड़ी का नाम सुनते ही मूह में पानी आ जाता है, तो इसके लिए मुझे यह सामात्री की जरूत पड़ेगी, तो मैं आपको बताते हैं सबसे पहले, मुझे सूजी, फिमली की लाज चटन खरी चटनी धनिया वाले, दही जो मैंने इसमें मीठा कर रखा एक चमच चीनी डाल के और यह अंकुरित दाल, अंकुरित मूंग दाल, सावित, और यह एक आलो, आटा हुने के लिए पानी और तेल, एक चमच, यह मसाले में मुझे चाहिए हुना हुआ चीरा, नमाक, सफे आए, मैं आपको आटा बनाना बताती हुँ, तो मैंने एक बावल सूझी का लिया है, इसको मैं टालती हुँ, और इसमें मैं यह चोटी वाली तो चमच बगे, और अए, इसको में पूरा डाब देगी हुआ और ये चुटकी भर नमाद की हमें इसको हास से प्रेंस करके एक इतना ओयल होना चाहिए ये खुब अपना एक तूसरे में मिक्स हो जाए और ये थोड़ा से इस टाइप से हो जाएगा ते फिर मैं इसको गुंगुंगुना पानी लिया ह पानी इसमें कमी लगेगा और इस टाइप से इसको गुंग के थोड़ा जलूज गुंगना इसको ये सूजी फूलती है तो फिर बाद में इस खुदी टाइट हो जाता है इस टाइप से मैं इसको गुंग के एक गंटे पूरा और इसको एक दम धखके एक गंटे के लिए एक गंटे बाद हम इसको पूरी बनाएंगे ये एक गंटा हो चुका है मेरे आटे को हमने इसको आराम से टाइट हाथ से अच्छे से इसको मलती ही इसको मैं चकले की सायता से इसको अच्छे से और कम से कम मैं पंद्रे मिनाट तक इस आटे को ऐसे मल होगी जब मेरा आटा तयार होगा और ये मेरा आटा तयार हो चुका है अब मैं इसकी छोटी-छोटी जितने हमने राज का चौरी का साइज चाहिए उससे साब से मिने पूरी चाहिए तो ये चाब पूरी बढानेंग जब कुल ना चाहिए उसे पीजिते हैं, इसलिए हैं जाने में पात्ली नहीं करणी है ज़िए और भीयों विस्टाइटी इन हम बेम दर दे कि गीए यह मेराग एक तेल गरम होच पैर मैं ते पून्या से गीए विस्टास किसा आरकाच दे कि साहिता कि हम बेंपनी से एक भी करेंगे तो यह सारा हम से फ़र बढ़िया फूले और यह को डावती हूं तो इसी ताइप से जरेस करते हूं आज को मैंना पहले तेज रखना है तो यह लग्षे से गरम हो जाए तो मेडियम आज को ले लेखे तो बना जेल भी सकती है आपको बढ़िए यह पूल को पूल हो जाएगा ना करारा ब्राउन कलर का कहुं इसे बिकाएगा तो यह पीरी पूल दिया था चलिए अब हम बनाते हैं राज कचोड़ी अब इसको मैं फोड लिया अब हम इसमें गडिवी सलाथ और यह अंकुरिक मूँ और यह आलू तीनों को मैं मिक्स कर लेती हूं और मैं इसमें भड़ देती हूं इसमें पाराम से जितना आप खाने अच्छा लगे आपको उतना आप बढ़ दो इसके बाद मैं इसमें डालती हूं यह तही मैंने जो तही बनाया है इसमें मैंने एक चमस चीनी एड कर लगी है खारी चटने जैसी हम खाना चाहते हैं जादा खाते हैं जादा खाते हैं तीका खाते हैं तीका और यह लाग चपनी हल कसा बिल्कुल चरास नमक क्योंकि इसमें चटनियों में नमक है न हल किसी मिर्च बुना हुआ तीरा हलका काला नमक में नमकिन करना पसंद करते हैं और साथ में यह बुड़ा सा करारे के लिए यह बन गया हुआ है और उपर से तुमिसी लाग प्रेंदी वाले तुमिसी क्रीन जटनियों और यह हो गया हमारे रेंदी राज के चुवरे जटनियों इसे करेंदी